जब लक्षमन को मूर्चा आई और भगवान ने सुचा कि मेरा ये सबसे बड़ा संकट कौन हर सकता है हनुआन से कहा कि तुम जाओ और संजीवनी ले गयाओ तो जब आकाश में हनुआन चले तो सूरज निकला हुआ था और अगर सूरज इधर निकल जाता जहां लक्षमन लेटे हुए थे तो भगवान के जीवन का सबसे बड़ा संकट आ जाता उनका भुजा जैसा भाई जिसे वो अपनी भुजा कहते हैं दाहिनी वो प्रत्वी छोड़ जाता भगवान सहन न कर पाते सूरज से मिले तो उनने कितनी विनम्रता से बात की इस सूरज इतना याद रहे संकट एक सूरज वन्ष पे है लंका के नीच राहु द्वारा आगात दिनेश अंश पर है मेरे आने से पहले यदि किरणों का चमतकार होगा तो सूर्य वन्ष में सूर्य देव निश्चे थी अंतकार इसलिए चिपे रहना भुदवन जब तक न जड़ी पुंचा दूमें बस तभी प्रकट होना भगवन जब संकट निशा मिटा दूमें शक्ति पाना यश पाना लेकिन विनम्र रेना आशा है स्वल्प प्रार्तनाय सच्चे जी से स्विकार होगे आतुर की आर्थ अवस्था को होकर करवनार्द नियार होगे अन्यथा क्षमा करना दिनकर अंजनी तने से बाला है बच्पन से जान रहे हो तुम हनुमत कितना मतवाला है मुख में तुमको धर रखने का फिर वही क्रूर साधन होगा बंदी मोचन तन होगा जब लक्षमन का दुखनी चाला